तबसे बड़ी मुसीबत जो है वो उधव गुटकों हो गई है शिंदे गुठी अस्ली शिक्स है पाले के समिधान को लेकर दोनों गुटों के बीज मध्यत के शिकाय चुनावायोग में दाखिल की गई है दर्कालिन राजपाल भगसिंग को शियारी ने ये निश्कर्ष निकालने में गलती की थी कि ठाक्रे में विधायकों के बहुमत का सवर्थन खो दिया था महारास्ट में एक बार फिर से सियासी उठा पटक देखी गई शाम तक ये कयास लगाये जा रहे थे कि महारास्ट में कुछ बड़ा फिर बदर होने वाला है क्या एकनात शिंदे की सरकार दिर जाएगी? क्या एकनात शिंदे मुखे मंतुरी पट से हट जाएगे? ऐसे बहुत सारे सवाल आज सुभा से यूठ रहे थे लेकिन शाम को जब स्पीकर ने अपना फैसला सुनाया उसके बाद सारे कयास जो है वो धरे के धरे रहे गए और लेकिन सबसे बड़ी मुसीबत जो है वो उधव गुट को हो गई है उधव गुट को बड़ा जटका लगा है दरसल शिवसेरा वधायको की आयुगता को लेकर विधान सभाध हैक्ष राहुल नार्विकर ने अपना फैसला आखिरकार सुनाया राहुल नार्विकर ने उधव गुट को बड़ा जटका दिया दरसल फैसला उन्होंने शिंदे गुट के पक्ष में दे दिया है उधव गुट की मांग पुछ स्पीकर ने सिर्य से खारिच कर दिया विधान सभाध्यक्ष ने अपने फैसले में बताए कि एक नात शिंदे गुठी असली शिवसेना है अब यहाँ पर एक सवाल खड़ा होता है कि अगर एक नात शिंदे गुट ही अफले शिवसेना है तो फिर बाला साब ठाकरें जिवसेना की स्थापना की थी वो कौन से शिवसेना है और उधव गुट क्यों ये प्रूफ नहीं कर पाया कि उनके पास असली शिवसेना ये असली नकली शिवसेना कब हो गए ये बहुत बड़ा सवाल है राहु नादकन ने फैसला पढ़ते वे कहा है कि शिवसेना का उन्हें सुन नानवे का समधान ही मानने है एलेकशन कमीशन रिकॉर्ड में सियंदे गुट मुट शिवसेना अहीं कहा है पास से नहीं हटा सकते थे उदर ठाकरिय गनात शिणरी को नहीं हटा सकते थे और उदर ठाकरिय अकेले कोई भी पैसला नहीं ले सकते थे कारिकार्णी की बैठक नहीं बुलाए गई, बहमत का फैसला लागुगोना चाहिए था 2018 का फैसला समधान की अनुसार नहीं था आगे वो कहते हैं कि पार्टे की समधान को लेकर दोनों गुटों के वीच मदभेद की शिकाय चुनावायोग में दाखिल की गई है समधान का आधार ये बताने के लिए गया है कि असले शिवसेना कौन है दरसल चुनावायोग को फैसला पार्टी के समधान पर आधारी थे 2018 में समधान में जो संशोधन हुआ उसका पूरा बचार पार्टी को था उस पक जो समधान संशोधन हुआ वो सभी की सेहमती से हुआ ता लेकिन चुनावायों के पास कोई रिकॉर्ड नहीं है समधान में इस समधान को ध्यान में रखी रखा जाएगा बलके 2019 की पराने समधान को ध्यान में रखा जाएगा शिवसेना वधायकों की आयुकता का मामला क्या है? ये जानना बहुत जादा जरूरी हो जाता है जब इस पर फैसला आया है शिवसेना में बगावत के बाद क्या क्या हुआ? मामला अदालत में कैसे पहुचा और वहाँ क्या फैसला आया? मामले में अभी क्या हुआ? ये हमने आपको पहले बताया शिवसेना वधायकों की अगता पर पूरा मामला क्या है? बाद जून 2022 में तूट के बाद एकनातिशिंदे और उधव ठाकरी चुनावायक से लेकर अदालक तक शिवसेना को अपनी पार्टी बताने की कोशिश करते रहे हैं एक साल से जादा का वक्त हो गया है अभी भी ये लड़ाई जो है वो लगातार जारी थी लेकिन आज कहीं न कहीं पूर्ण विराम लगता हुआ नजर आया दोनों गुटने विधान सभाद्यक्ष के सबक्ष 34 या चुकायदायक की थी इसमें खुद को असली पार्टी बताने और दल बदल विरोधी कानूनों का हवाला देते हुए एक दूसरे के विधायकों को आयोगे घूशित करने की मांग लगातार की जा रही थी अब ये आयोगता का मामला कैसे शुरू हुआ इस पर भी एक नजर डालेते हैं इस पूरे घटना करम को अगर समझने की कोशिश करें तो पिषले महाराष्ट विधानसभा चुनाव को जानना बेहत जरूरी है तभी मामला समझ में आ सकता है अक्टूबर 2019 में महाराष्ट में हुए चुनाव में 288 सिदस्य विधानसभा में 104 सीटों के साथ भाजपा सबसे बड़ी पार्टी बन गई वहीं चुनाव में भाजपा की साथी शिवसेना के 56 विधायक जीते विपक्ष में न्सप को 54 और कॉंग्रिस को 44 सीटें मिली थी बाकी अन्य 29 सीटों पर छोटे दलों और नर्दल ये प्रतियाशों ने जीत हासिल की थी अब चुनाव के बाद शिवसेना और भाजपा में धाय-धाय साल के लिए मुखे मत्री पत को लेकर खीन चितान शुरू हो गई और बातना बनने पर गटवंडन बिखर गया तूड गया भाजपार से अलग होने के बाद नवेंबर 2019 में शिवसेना ने कॉंग्रिस और न्सप के साथ राज्य में माविकार सगारी के सरकार बनाई और उधव ठाकरे मुखे मंत्री बन गए लेकिन इसके बाद भी ये जो बगावत है वो थमी नहीं 2019 के बाद से लगातार हम देख रहे हैं कि महरास्ट में कोई न कोई सियासी हलचल नजर आ रही है सरकार गठन के 20 साल बाद 20 जून 2022 को शिवसेरा में बगावत हो गई MLC चुनाव में शिवसेरा के कई विधायकों ने भाजपा के उमीदवार को वोट दे दिया एक दिन बाद यानि किस जून को ही उधग ठाकरे से नाखुश चल रहे विधायक सूरग चले गए इन विधायकों का नेतित कैबनेट मंतरी एकनातर शिंदे कर रहे थे यहां से ये सब ही गुआहाती पहुँच गए इसके करीब 6 दिन बाद तक उधफ शिंदे गुट को मनाने में जुटे रहे लेकिन कुछ फायदा होता हुआ धरातल पर नज़र नहीं आया इस वीच उधफ ठाकरे गुट की शिकायत पर डिप्टी स्पीकर ने सूला बागी विधायकों को आयोगता का नोटिस दे दिया इसके खलाफ शिंदे गुट सुप्रीम कोर्ट पहुँच गया कोर्ट ने डिप्टी स्पीकर की कारवाई पर बारा जुलाई तक रोक लगा दी थी उधर भाजपा ने ताद देवेंद फणवीस ने राजपाल से मिलकर फ्लोर टेस्ट की मांग कर दी राजपाल ने भी इसके लिए आदिश्वारी कर दिया था इसे सियासी भूचाल के चलते 30 जून 2022 को उधर ठाकरे को मुख्य मंत्री पद से स्तीफा दिना पड़ा जिसके बाद राजपाल एकनात शिंदे ने सम्हाली और देवेंद फणवीस उप मुख्य मंत्री बन गए विवार्द अभी तक सियासी था लेकिन उसके बाद अदालत तक पहुँच गया कैसे पहुचा दरसल 4 जूलाई 2022 को महाराष्ट विधान सभा में फ्लोर टेस्ट हुआ इसमें एकनात शिंदे ने बहुमत साबित कर दिया शिंदे को सरकार बचाने के 144 वधायकों के समर्थन चाहिए था और फ्लोर टेस्ट के दोरान 164 वधायकों ने शिंदे सरकार के पक्ष में वोट किया विपक्ष में 99 पोट पड़े और 22 वधायक गैर हाजिर रहे इधर इसके बाद उधव गुट ने चुनाव आयोग और सुप्रीम कोट का रुख कर लिया चुनाव आयोग ने 17 फरवरी 2023 को अपना फैसला सुनाया था आयोग ने शिवसेना का नाम और चुनाव चिन दोनों ही एकनात शिंदे गुट को दे लिया अब आयोग ने कहा कि शिंदे गुट ही असले शिवसेना है चुनाव आयोग ने जटका देने के बाद उधव ठाकरे ने सुप्रीम कोट में पैर भी तेस कर दी यानि मामला फिर सुप्रीम कोट तक पहच गया 17 फर्वरी 2023 को पीठ ने शिवसेना के उधव ठाकरे और एकनात शिंदे गुट की याचका पर सुनवाई की 21 फर्वरी 2023 से कोट ने लगाता 9 दिन तक ये केस सुना 16 मार्श 2023 को सभी पक्षों की दनीले पूरी होने पर कोट ने फैसला सुरक्षित रख लिया इस फैसले में कोट ने उधव और शिंदे गुट के साथ-साथ केंद सरकार, चुनाव आयोग, विधान सभाध्यक्ष और राज़ुपाल का पक्षि भी सुना 11 माई 2023 को इस मामले में कोट का एहम फैसला आया अद्दालत ने क्या फैसला सुनाया शिंदे और 15 अन्य विधायकों को जून 2022 में ततकालीन मुख्यमत्री उदव ठाक्रे के खलाब बगावत करने के लिए आयोगे नहीं ठहराया जा सकता ये अधिकार विधान सभाध्यक्ष के पास तब तक रहेगा जब तक कि सुप्रीम कोट की बड़ी बैच इस पर पैसला नहीं सुना दी थी फ्लोर टेस्ट को किसी पार्टी के आंतरिक विवाद को सुलजाने के लिए इस्तमाल नहीं किया जा सकता तदकालिन राज़ुपाल भगसिंग कोशियारी रे ये निश्कर्ष निकालने में गलती की थी कि ठाकरे में विधायकों के बहमत का समर्थन खो दिया था कोशियारी के पास फ्लोर टेस्ट बलाने के लिए कोई पुखता आधार तो था नहीं सदन के स्पीकर का शुंदे गुट की ओर से प्रस्ताविच स्पीकर गोगवले को चीफ वहिप निक्त करना अवहत फैसला था स्पीकर को सिर्फ राजनितिक दल की ओर से निक्त वहिप को ही मानिता देनी चाहिए अभी क्या हो रहा है 13 अक्टूबर 2023 को सुप्रीम कोर्ट ने विधानसभा अध्यक्ष नार्विकर को 2024 महाराष्ट विधानसभा चिनाप से पहले शिवसेरा विधायकों की आयोगता पर निर्ने करने का आदिश दिया इसी आदेश का पालन करते वे नार्विकर बुद्वार को फैसला देते वे नजर आए बगावत करने वाले 16 विधायक अपने पत पर बने रहने के लिए योग्य है या नहीं इस पर फैसला सुझा दिया गया विधान सभाद्यक्ष के समख दोनों पक्षों ने 34 आयोगता याज का एदायती थी इसमें खुद को असली पार्टी बताने और दलबल विरोधी कानूनों का हवाला देते वे दूसरे के विधायकों को आयोगी खूशित करने की मांग तेज हुई अब नार्विकर ने ये तै कर दिया है कि वेज राज़ितिक दल कौन सा है और वो है एकनात शिंदे इसके आधार पर वो विहिप जारी करने स्पीकर के चनाव और शिंदे सरकार के फ्लोट डेस की वेदता भी आज तै करते हुई नजर आए फैसले का असर क्या हो सकता था फैसला किसी भी के दल पे पक्ष में हो सकता था फिलहाल तो एकनात शिंदे के पक्ष में ये फैसला है लेकिन इसका असर जो है वो दुरगामी हो सकता था अगर फैसला शिंदे के पक्ष में आता है तो इससे सीम के रूप में उनके सिपी मस् प्रप्राइब अगर फैसला शुन्दे के पक्षमी नहीं भी आता तो भी वो मुख्यमंत्री बने रहते तो भी वो सरकार चला रहे थे तो ये फैसला अब जो अगेंस्ट क्या है वो अगेंस्ट क्या है अब सवाल यह है कि उदव ठाकरे जो लगातार शिवसेना को लेकर आगे बढ़ रहे थे और असली शिवसेना जो है वो एकिनात शुन्दे के पार्टी को बता दिया दिया अब सवाल यह है कि बाला साब ठाकरे की जो रीती और नीती रही थी क्या उदव ठाकरे उस पर चल रहे है और अगर उस पर नहीं चल रहे है तो उद अजीद गुट के साथ होने से सरकार नहीं गिरेगे लिहाजा देवेंद 25 उपोपक्यम्ती बने रहेंगे पार्टी नेताओं का दावा ये भी है कि भाजपा का दिया नदिकतर संख्या में लोगसभा सीटे जीतने पर है तो फैसला कहीं न कहीं जहां एक नातिशिंदे के पक है